नमस्कार दोस्तों, मैं योगिस, वायलोजी विद्योगिस मैं आपका स्वागत करता हूँ तो चलिए जैसा कि हम रैस्पारेशन वाले चैप्टर को कवर कर रहे थे तो उस रैस्पारेटरी जो सिस्टम वाला जो चैप्टर है उस में आखरी जो टॉपिक है, जो आज हम कवर करेंगे वो किस के लिए है, वो है रैस्पारेटरी डिसारडर के रिगार्डिंग याई कि आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे, उस में हम वो सारी चीजें शमझेंगे जिससे आपके lungs यानि कि आपके जो फैफडे है या जो आपका respiratory organ है उसमें कितनी सारी disorder या कितनी सारी परिशानिया जिससे कि आपके lungs में कुछ ना कुछ disorder हो सकते हैं उन्हीं सारे की सारे जो टर्म हैं या उन सारे की सारे बीमारियां या रोग या डिजीज हैं उनके बारे में आज हम डिसकस्शन करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो यहां मैंने एक चार्ड बनाया है उसी चार्ड में मैंने सारे जितने भी रैस्पारिटरी डिसॉर्डर हैं वो मैंने सारे mention कर दिये हैं ठीक है मैं यह चार्ट बना कि इसलिए लाता हूं ताकि आप लोगों को आसानी हो एक ही जगह पर सारा चेप्टर आप आसानी से उसको simple way से उसको याद कर सकें या simple way से उसको समझ सकें ठीक है तो चलिए देखो पहला जो disorder है वो हम देखेंगे पहला disorder यहाँ पर लिखा हुआ है आस्थमा दूसरा disorder हम देखेंगे COPD के recording ठीक है COPD में कौन-कौन से आते हैं इंफजीमा और एक आता है bronchitis और फिर उसके बाद देखेंगे occupational respiratory disorder उसके बाद एक और disorder है जिसको rhinitis करके हम जानते हैं तो चलिए शुरू करते हैं मैं इसको थो disorder होगा उसको हम जूम करके आपको बैटर तरीके से discuss करेंगे तो चलिए देखो यहाँ पर जो पहला disorder है वो क्या है अस्थमा अच्छा अब यह अस्थमा तो आप लोगों ने नाम सुना होगा अस्थमा वाली disorder में या अस्थमा जिस किसी व्यक्ति को हो जाता है उस व्यक्त उसको पताया था जो लंग्स होते हैं उन लंग्स में ब्रॉंकाई होती है ब्रॉंकियोल्स होते हैं तो उनहीं ब्रॉंकियोल्स में क्या होगा उसकी जो मसल्स होंगी मसल्स में contraction हो जाएगा contraction का मतलब क्या है सिकुडन हो जाएगी ठीक है अब आप इसको इस तरीके से आप अच्छे से समझाएगा तो यहां देखिए आप यहां आप देख पा रहे हैं एक यहां पर एक नॉर्मल लंग्स के ब्रॉंकाई की जो डाइग्राम है वो दिखाया गया है यह देखिए यहां से यह ब्रॉंकाई का एक डाइग्राम यहां से निकाल लिया है यहां से यह जू तरब क्या है यह चारों तरफ यह दिखाई दे रही है आपको यह क्या है की उपर मसल्स हैं ठीक है और आप यहां देख रहे हैं कि जो नॉर्मल ब्रांग काई है इसमें जो लिमन है यह जो खाली स्पेस है ब्रॉंपाई की जो मसल्स हें वो आप देख रहे हैं यहां पर कितनी ज़्यादा सीचोण चुकी है यानी की कॉण्स्रेक्ट हो चुकी ऑव कोंस्तृक्त होगा थो यह प्रश्रमेशन की बजरे सेसे विल्स आपन यहां पर एक immune response जो होता है उसी immune response के रिगार्डिंग यह जो मसल्स हैं वो inflammated हो जाती है तो जो मसल्स होंगी तो आपके जो ब्रॉंकाई की मसल्स हैं उनमें inflammation होने की वज़े से यह क्यासी हो जाती है contract कर जाती है सिकोड जाती है जिससे कि क्या होता है यहां का जो human है वो जो space है जहां से आप inspiration expiration कर रहे होते हैं यहां से तो अब वो क्या हो जाएगा उसका human narrow हो जाएगा कम हो जाएगा तो obviously बात है कि वहां से उतनी amount oxygen आ नहीं पाएगी इसलिए आपको सांस लेने में तकलीफ होगी सांस लेने में दिक्कत होगी ठीक है तो यह जो condition है यह किस तरह की condition हुई यह हुई आपकी पहली condition जिसको हम अस्थमा के नाम से जानते हैं तो ठीक है अस्थमा में मैंने क्या ब्रॉंकाई जो है या ब्रॉंको muscles हैं वो contract कर जाएंगी या हम कहें दूसरे सब्दों में इसको tracheal muscle spasm spasm का means भी होता है contract करना या फिर सिकुड जाना ठीक है तो जो ट्रैकिया है लंग्स में जो ट्रैकिया है या जो ब्रॉंकाई हैं उनमें अगर हमें क्या देखने को मिले उस muscles में सिकुडन देखने को मिले जिससे कि क्या हो जाए आपकी जो एयर्वेज है जो pipeline है वो कैसी next disorder है emphysema emphysema वाले disorder को देखने से पहले मैंने यहां पर एक चीज और यहां लिखा है CO यहां पर देखो sword में लिखा है COPD अब इसका मीन्स क्या है COPD का मीन्स आप इसका फुल फॉर्म जब देखेंगे तो आपको यहां फुल फॉर्म में निकलेगा आपका क्या निकलेगा chronic COPD का जो फुल फॉर्म है वो क्या है chronic obstructive pulmonary disorder ठीक है यानि कि overall means यही है कि जो lungs के regarding जो दिक्कत है जो परिसानिया है उनमें दो तरह की disorder देखने को मिलते हैं कौन-कौन से एंफजीमा और bronchitis तो सबसे पहले हम जो एंफजीमा है इसको समझ लेते हैं तो एंफजीमा वाली condition में क्या होता है तो देखो जो एंफजीमा वाली condition इसमें क्या होता है आपके lungs के जो एलिविवलाई है उनमें जो वाल होती है वो क्या होना सुरूँ हो जाती है इस बज़ा क्या होगा इस वज़े से आपकी जो एलिविवलाई है उसका surface एरिया गट जाएगा वहीं से तो उसी surface एरिया सए यानि ? यहां प्रॉपर नहीं हो पाएगा ठीक है और यह जो है यहां देखो नीचे लिखा हुआ है Manly Caused by Cigarette जो आप Cigarette पीते हैं उसमें कुछ ऐसे केमिकल होते हैं जो कि आपके लंग्स के अंदर जो यहां उनकी वाल को डैमेज करना शुरू कर देते हैं ठीक है तो इंफिजीमा वाली कंडिशन आपको डाइग्राम के थुरू दिखाते हैं जिससे आपको बैटर समझ आए तो यहां देखिए आप इस डाइग्राम में आपको बैटर समझ आएगा तो यहां देखो यह लिखा हुआ हुआ है Chronic Obstructive Pulmonary Disorder यानि कि यह COPD के नाम से भी कभी पूछ लिया जाता है तो COPD में मैंने आपको बताया क्या एक तो बताया आपको Bronchitis और दूसरा बताया इंफजीमा तो पहले आप इंफजीमा देखिए तो यहां देखो इंफजीमा वाली कंडिशन में क्या होगा यह यहां पर जूम करके दिखाया गया है यह वाला portion तो जूम करके आपने देखा जो टर्मिनल portion है वहां पर क्या होती थी लास्ट बाले portion में alveoli तो यहां पर देखो यह एक alveoli है तो यहां देखो एक healthy alveoli यानि कि normal alveoli है जिसमें normal यहां air space होंगे यहीं पैसे क्या होगा यहीं से capillary के द्वारा क्या होगा exchangement होतर रहेगा gaseous exchange लेकिन क्या होगा यहां आप देखिए यहां alveolar membrane degenerate हो रही है यान alveolar की जो wall है वो क्या होनी शुरू हो जाएगी damage होना शुरू हो जाएगी जिस वज़े से क्या होगा surface area में दिक्कत आएगी surface area कम हो जाएगा जिससे की gaseous exchange भी क्या हो जाएगा कम हो जाएगा ठीक है तो इसी condition को हम क्या कहते है emphysema जो कि किसकी वज़े से देखने को मिलत order ठीक है अगला है bronchitis अब देखो जो bronchitis है वो थोड़ा सा similar है अस्थमा के लेकिन अंतर मैं आपको अभी बताऊंगा यहां पर भी क्या होता ब्रॉंकाइटिस में inflammation होने की बज़े से जो ब्रॉंकाई वाला जो portion है वो क्या कर जाता है वो भी contract कर जाता है देखिए यहां पर यहां पर मैंने diagram में देखो यहां पर लिखा हुआ है chronic यानि की बहुती ज्यादा खतरनाक bronchitis जो होगा उसमें क्या होगा inflammation होगा inflammation होने की बज़े से क्या होगा उसके अंदर यह देखो यह एक normal lumen है जैसा अस्तमा में भी देखा था यही पर लेकिन अस्तमा वाली condition में क्या था यहां muscles contract करने थी लेकिन अस्तमा वाली condition है muscle contract करने थी लेकिन bronchitis वाले में क्या होगा इसके अंदर की जो layer है उस अंदर की layer में क्या देखने को मिलेगा contraction देखने को मिलेगा inflammation की वज़े से तो इसकी अंदर वाली जो wall है सिर्फ वहीं contraction होगा यानि की overall जो lumen है वो क साफी जादा हो जाएगा ठीक है यहां क्या बनता है म्यूकस म्यूकस थोड़ा बहुत होना जरूरी है आपके लंग्स के अंदर जो स्पूटम है या जो म्यूकस है वो होना जरूरी है लेकिन ना तो जादा चाहिए वो म्यूकस ना ही एक दम कम चाहिए एक एक नॉर्मल एक regulated manner में mucos चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या होने लग जाएगा, यहाँ देखो, यहाँ पर excess amount में mucos production होने लग जाएगा, तो क्या होगा, excess amount में mucos produce होगा, तो यहाँ का जो air भी होगा, वो थोड़ा सा constrict हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिसके बज़े से क्या देखने को मिले आपको यह disorder, या सांस लेने में, या फिर respiration में आपको दिक्कत होगी, तो यह हो गया आपका bronchitis, bronchitis थोड़ा सा similar है अस्तमा के, लेकिन यहाँ पर आपको bronchitis में आपको यह याद रखना है, यहाँ क्या होता है, इंफ्लामेशन होता है आपके अंदर वाली जो वाल होती ह ठीक है, तो यहाँ देखिए, COPD में कुछ symptoms होंगे, कुछ लक्षन होंगे, कैसे staging का होगा, छेक आएगी, weight loss हो सकता है ऐसे condition में, chronic dysapnea, कभी-कभी सांस भी बंद हो सकती है, cuff होगा, sputum जादा बनेगा, यानि कि जो आपका बलगम है, वो जादा बनेगा, chest में tightness, जो आप यह है अगला, जिसका नाम है occupational respiratory disorder, occupational का मतलब कुछ नहीं है, जो भी industrial level पे जो करमचारी या जो industry level में जो मजदूर काम करते हैं, जैसे कि खदाने हैं, कलखार खाने हैं, वहाँ पर बहुत सारे ऐसे काम हो रहे होते हैं, जैसे खदान हैं, खदान में क्या निकलता हैं, कोई भी आपका कोईले की खदान होगी, जैसे कोईले के खदान में क्या होगा, बहुत ज़्यादा carbon महा निकलेगा, तो ऐसे खदानों में जो मजदूर होते हैं, वो बार बार वहीं पर काम करते हैं, जिससे कि वो inhale करने के साथ साथ वो ऐसे heavy metals को भी क्या कर जाते हैं, inhale कर जाते उनके lungs में, वो metal जमा होने लगता है, जैसे कि देखो पहला जो occupational respiratory disorder है, उसमें क्या है asbestosis, यानि इसमें क्या होगा, एक element है जिसका नाम है asbestos, वो उनके lungs में जमा होने लगता है, जिससे कि उनको क्या होने लग जाएगा, उनके lungs में fiber, यानि कि कुछ गाटे बनना सुरू ह जाएगे, जिसकों क्या कहते हैं, फाइब्रोसेस, ठीक है, तो इस asbestos की बज़े से उनके lungs में क्या बनना सुरू हो जाएगा, या fiber, या गाटे बनना सुरू हो जाएगी, ठीक है, इसी में ही जैसे कि एक metal होता है, silicon, ठीक है, तो जिसमें क्या होगा, इसमें silicosis कहते हैं, ज उनके सांस के द्वारा लंक्स में जाते रहते हैं, जिससे कि उनका immune system compromise हो जाता है, जिससे कि उनको आगे चलके long term effect देखने को मिलेगा, ठीक है, आखरी जो disorder है उसका नाम है rhinitis, rhinitis कैसा disorder है इसको देख लेते हैं, तो इस बाले disorder में क्या होता है, inflammation of nasal tract, या जो आपका जो nasal chamber है, nasal chamber आपको पता है, मैंने वहाँ पर बताया था, जो आपकी nose होती है, nose के अंदर जो खाली space है, वहाँ पर inflammation होने की वज़े से क्या हो जाता है, आपको rhinitis नाम का disorder हो जाता है, तो आपको आपको ये बेटर तरीके से समझा गया होगा, diagram के थ्रू भी मैंने आपको ये बताया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस diagram को आप देखके इन सारी की सारी condition को फिर से recall कर सकते हैं, तो I hope आपको lecture पसंद आया हो, like करें और subscribe करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को share करें, तरने बाद, पर आप देखके।